जहें दोस्तो आज से मैं एक audio lecture स्टार्ट करने जा रहा हूं दोस्तो यह audio lecture पूरी तरह से previous year best होगा जो विगत वर्षों से पुछी जा चुकी है BPSC में और उनसे संबंधित पुछी जाने की जो संभावनाएं बनती हैं उन पे हम चर्चा करेंगे दोस्तो यह हमारा segment का पहल भारत का इतिहास के होगा गशी तो बिना समय जाया करें हम कोसन पर आते हैं दोस्तो आज का पहला क्योंफन है भारत में पशुपालान्यवं क्रिशी के प्रचिंतम सक्ष कहां से प्राप्थ भूए गश्ड़ो WOW देवाब होगा मेहरगड मेहरगड से प्राचिम्तम सक्ष प्राप्थ हुए दोस्तो एक और इससे समंदित फैक्ट्ष दोस्तो जान लेते हैं नविंतम खोज के अधार पर भारतिय उप महादीब में प्राचिम्तम क्रिसी सक्ष अस्तल उतर परदेश के संद कभी नगा जील निश्ट को सन्दों हडापा में मिठी के वर्तनों को समाने ता किस रंग का उपयों किया जाता था इसका सभी जवाब होगा दोस्तो लाल रंग लाल रंग का प्रयों किया जा था दोस्तों नेक्स्ट कोश्चन है सिंधू सभिता निमलिखित में से किस यूग का कहा जाता है इसका सही जवाबों का दोस्तो आध एतियासिक दोस्तो आध एतियासिक से तत्य पर है लिखन का कला का ग्यान से पहले का जो कालखंड था भारती इतियास में 2520 से लेके 620 का जो कालखंड आध एतियासिक माना गया है सिंधू सभिता आध एतियासिक कालखंड का सभिता है क्योंकि यहाँ पर लिखन काला का ग्यान तो था पर अभी तकी से पढ़ा नहीं जा सका है सिंधू घाटी सभिता की सबसे महतपून विशेष्टा क्या थी दोस्तों तो इसकी पर इंसाइट राइट एंसर होगा सिंधू घाटी सभिता की प्रमुख विशेष्टा नगर नियोजन को माना जाता है जहां नगर और कस्वे एक निशित योजना के अनुसार बसाए गए थे पकी इट से बनी इमारतों में मुहन जोदोडो का विसाल एस नानागार और आनागार प्रमुख है निमलिखित में से कौन सा एक हडपा का बंदरगा है तो सही जवाब इसका होगा दोस्तों लोथल निमलिखित में से किस हडपा का बंदरगा है इसका सही जवाब होगा दोस्तों बनावली बनावली से टेरा कोटा का हल प्रापत हुए दोस्तों यह जो बनावली है आपका हरियाना के फत्तेहपाद जीला में स्थित है निमलिखित में से कौन हडपा और मोहन जोदोडों के उत्खनन से सम्मंधित है दोस्तों इसका सढ़ी जवाब होगा 1921 में दयायराम सहानी ने पहली बार हड़ापा सभेता का खोज किया था दोस्तो और 1922 में रखाल दास बनर जी ने महँजदुरों की खोज करी थी नेक्स कोशन दोस्तो प्रसीद दस राजाओं के यूद किस नदी के तर्ट पर लड़ा गया सही जवाब इसका होगा परुष्णी नभी नदी कुछ फैक्स देख लेते हैं दस राग यूद दस राजाओं के यूद था दोस्तो परुष्णी नदी जो परतमान में राभी नदी के तर्ट पर लड़ा गया रिग मंदल में कौन सा मंदल पूर्णत सोम को समर्पित है इसका सही जवाब होगा दोस्तो नवा मंदल रिग वेत में कुल दस मंदल दोस्तो दसवे मंदल में से नवा मंदल जो है सोम को समर्पित है महभीर स्वामी का जनम कहां हुआ था महभीर स्वामी का जनम कहां हुआ था जोस्तो इसका सही जवा बजाएगा कुंडल गराम महभीर स्वामी का जनम 15.99 इसापूर में बैसाली के निकट कुंडल गराम में हुआ था उनके पीता सिधार्त ग्यात्रिक चत्री संक्य प्रधान थे Next question भग्वान महाबीर का प्रथम सिष्ष कौन था? इसका सही जवाब होगा जमाली जमाली महाबीर स्वामी का प्रथम सिष्ष था दोस्तों जो जमाली था इनकी जो साधिव हुई थी यसोदा से उनसे एक इने पुत्री प्राप्त हुई थी उस पुत्री का नाम था प्रियदर्शना प्रियदर्शना के साधिव जिस व्यक्ति से हुई थी उस व्यक्ति का नाम था जमाली यही जमाली जो था इनका दमाथ था और प्रथम सिश्वी था नेक्स्ट कोशन त्री पिटक किसकी धार्मिक पुष्टक है? तिसका सही जवाब हो जाएगा बहुत धर्म त्री पिटक बहुत धर्म ग्रंतों में स्तरवादिक महत्यपून है बुध की अमृत्यों के बाद उनकी सिक्षाओं को संकलित कर तीन भागों में बाठा गया इनही को त्री पिटक कहा जाता है इन त्री पिटकों में से तीनों है पहला है विनै पिटक जो संग के नियम तथा अचार्ष की सिक्षाओं से समंदित है दूसरा है सुद पिटक इसमें महात्मा बुद्ध के वचनों का संकलन किया गया है नेक्स्ट है अपका अभिधाम पिटक जो थर्डवन है अभिधाम पिटक इसमें दार्शनिक सिधानतों का संकलन किया गया है नेक्स्ट कोश्टन अजीवक संप्रदाय के संस्थापक कौन थे इसका सइज जवाब होगा दोस्तो किन्तु बाद में मतभेद चलते इन्होंने महभीर की सिस्षेता त्याग कर अजीवक संप्रदाय का स्थापना किया था निम्लिकित में से किस राजाने पाटले पुत नगर को बसाया था? इसका सही जवाब अगा दोस्तो उदाइन मगद नरेश उदाइन के सासनकाल में सर प्रमुक, घटना, गंगा और सो नदी के संगम पर पाटले पुत नामक नगर की स्थापना है दोस्तो उसने राजगिर में इसी अस्थान पर अपनी रधानी को अस्थानतरित किया था इसका सही जवाब हो जगा दोस्तो पंचम, पंचबी पीडि की माने जाती है दोस्तों ऐसा कहा जाता है कि जो वरीजनल वाले जो बोध बिरिज थे उन्हें सात्वी सताबदी में समराथ ससांग ने नस्ट करा दिया था इसके बाद से वहाँ पे दो बिरिज रोपी थुए और उन्हें भी नस्ट कर दिया गया वर्तमान में विरिज जिसे हम देखते हैं आज वो पांच भी पिढ़ी का है जिसे अलक्जेंडर कनिंगर में लगवाया था नेश्ट कोशन दोस्तो अजाद सत्रू के वन्स का नाम क्या था अजाद सत्रू के वन्स का नाम क्या था सही जवाब होगा इसका दोस्तो हयक वन्स मगत के सासक अजाद सत्रू अपने पीता एवं हयक वन्स के संस्तापक बिम्बसार की हात्या का रजगदी पर बैठा था इसकी हत्या भी उसके पुत्र उदाईन ने कर दिया था Next question ब्रामी लीपी को सरप्रथम किसने पढ़ा? सही जवाब हो जाएगा इसका James Principe सरप्रथम 1837 इसवी में James Principe नामक बेक्टी ने असोक के लेखों में ब्रामी लीपी की पहचान करी कि उन्हें उन्हें लेखों को पढ़ने में सक्षम नहीं हो पाए Next question Megasnins के पुच्टा का नाम क्या है? Megasnins की पुच्टा का नाम क्या है? सही जवाब होगा दोस्तों इसका Indica